Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, xen crypto में आप लोगों ने लास्ट 24 आवर के अंदर थोड़ा बहुत ही लेकिन एक रिकवरी जरूर देखी होगी। अगर मैं लास्ट 24 आवर में xen का हाई प्राइस चेक करूं तो 21 की सीरीज तक गया था और वो बैक होकर 19 की सीरीज पर आया है। अचानक से प्राइस क्यों बढ़ा और आगे प्राइस कब बढ़ सकता है, इसके बारे में इस वीडियो में पूरी बात करेंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले please connect with me on Twitter, क्योंकि चाहे xen है, चाहे बिटगेट है, शिबा है, डोज है, जितने भी crypto प्रोजेक्ट्स की वीडियो आप लोग लगातार crypto marg पर देखते हैं, ऐसे प्रोजेक्ट्स जिनके बारे में वीडियोस बनाना कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता, अचानक से कोई नया अपडेट आता है, उनको मैं आपके साथ ट्विटर पर भी शेयर करता रहता हूं। That's why I am saying please connect with me on Twitter also. चलिए सबसे पहले बात करते हैं, मैंने जो खुद पर्सनली 2 घंटे पहले xen से रिलेटेड एक ट्वीट किया। अगर आप इस ट्वीट को समझ जाएंगे तो डेफिनेटली आपको भी कहीं ना कहीं पर xen के अंदर आने वाले कुछ ही टाइम में एक पोटेंशियल दिखाई जरूर देगा। और इसी ट्वीट का ही रीजन है xen का price bullish. Xen will be massive in near future. A new reflection token is a game changer of Xen burn process. Why I am talking about a new reflection token? Xen के अंदर अब एक नया Reflection Token ऐड किया जा रहा है। ये news मार्केट में जब आई है तभी हम लोगों को लास्ट 24 our में xen में एक बार नई हाइप देखने का मौका मिला, नई बुलिश देखने का मौका मिला। इसका एक रीजन तो ये है। दूसरा, कल आप लोगों ने देखा होगा एपेक्स जो XENFTs है वो 110 थी, अब वो 6 और बढ़ चुकी है, 116 हो चुकी है एग्जैक्ट। लेकिन एक्स यूनिकॉर्न जो सीरीज है, जिस एनएफटी को मिंट करने के लिए 10 बिलियन xen token जो है वो बर्न होते हैं, हालांकि वो कल भी 17 थी, आज भी 17 है। जो इंक्रीमेंट देखने को मिला है वो एपिक और रेयर सीरीज में देखने को मिला है। यहीं पर 89 लिमिटेड सीरीज की एनएफटी मिंट हो चुकी है और कलेक्टर जो एनएफटीज हैं जो कल 4800 के अप्रॉक्स थी वो 5000 से ऊपर हो चुकी है। इसका इंपैक्ट जो है वो xen की बर्निंग पर पड़ता है। कितनी xen की टोटल बर्निंग हो चुका है उसके लिए आप xen टर्बो चेक कर सकते हैं। आप जानते हैं xen में डेली मिंटिंग भी बढ़ती है, तो ये है मिंटिंग की डिटेल आज की। टोटल सप्लाई जो टोटल मिंटिंग या आप बोले xen की total supply of token mint कितना हो चुका है पूरा डिटेल। और इसके बाद अगर हम लोग बर्निंग अपडेट चेक करें तो बर्निंग अपडेट जो कल 8% से ज्यादा पहुंच चुका था 8.08, वो अब 8% से डाउन होकर 7.92% पहुंच चुका है। क्योंकि अगर एनएफटीज मिंट कम होंगी तो बर्निंग कम होती है, लेकिन मिंटिंग कॉन्टिन्यूअस रहती है। That's why वो 8.08% से नीचे गिरकर 7.92% हो चुका है।
अभी तक हम लोग xen crypto से एक ही चीज समझ पाए हैं कि Zen crypto minting based project है जिसमें आप लोग मिंटिंग करते हो और सप्लाई बढ़ती है। दूसरा कंसेप्ट हमने समझा एक्सी एनएफटीज का, जिसका सबसे बड़ा इंपैक्ट क्या है, जितनी NFTs time to time mint होती रहेंगी उतना ही xen token burn होते रहेंगे। अब मैं वापसी अपने ट्वीट पर चलता हूं और आपको एक नया अडॉप्शन xen की तरफ से या इनके इकोसिस्टम में जो नई चीज ऐड की जा रही है उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, xen अब अपने xen token के लिए या xen token के इकोसिस्टम या xen token को बर्न करने के लिए एक नया Reflection Token जो है वो इंट्रोड्यूस करने जा रहा है। जब इसकी फाइनली बहुत क्लोज अनाउंसमेंट होंगी वो एक बहुत बड़ा टाइम होगा आपके लिए xen से पैसा कमाने का। एक चीज ध्यान रखिए, जैसी ही अनाउंसमेंट आएगी मैं कोशिश करता हूं जैक लेविन के ऑफिशियल प्रोफाइल को फॉलो करने की, हमेशा फॉलो करता हूं, हमेशा कोई ना कोई नया ट्वीट आता है तो आपके साथ मैं रीट्वीट शेयर करता हूं। तो आप भी xen के फाउंडर जैक लेविन का ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल है, इसको फॉलो कर लीजिए। रीजन, जैसे ही आप देखेंगे कि तीन दिन, चार दिन या पांच दिन रहते हैं और xen अपना नया Reflection Token लॉन्च करने जा रहा है, आप xen के प्राइस में इंक्रीमेंट देखेंगे। अगर उस इंक्रीमेंट में आपको लगता है कि आपने जितना इन्वेस्ट किया था उतना आप रिकवर कर चुके हो या उससे थोड़ा बहुत ज्यादा कमा लिया और आप वहां से निकलना चाहते हो, आपका xen पर बिलीव नहीं बनता, तो आप निकल सकते हो प्रॉफिट कमाकर। ये मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले एक डेढ़ महीने में पॉसिबल हो जाएगा या उससे भी पहले हो जाएगा। दूसरा रीजन, अगर आपको लगता है कि xen में पोटेंशियल है तो आप इसको कंटिन्यू रख सकते हैं और जितना आपने, अ, xen को बाय करके रखा हुआ है एक्सचेंजेस से, अगर आप वहां से कुछ रिटर्न निकालकर थोड़े बहुत टोकन को होल्ड करके रखना चाहते हैं, it's totally up to you. लेकिन आपको मैं एक क्लियर पिक्चर दे रहा हूं, जैसे ही ये Reflection Token की डेट अनाउंस होगी या लगेगा कि एकदम से आने वाला है, जैसे आपने कई प्रोजेक्ट्स में देखा है जब बाइनेंस लिस्टिंग की बात आती है या किसी भी और बड़ी एक्सचेंज कॉइन बेस या क्रैकन की बात आती है तो प्राइस बढ़ता है। सेम xen के इकोसिस्टम में जैसे ही नया Reflection Token ऐड होगा और इनके फाउंडर की तरफ से एक डेट डिसाइड की जाएगी या एक टाइम दिया जाएगा कि within three days, within forty eight hours या within seventy two hours this token will be in the market, will be in the, will be add in the ecosystem of Zen, आपको वो प्राइस हाइक दिखेगी क्योंकि उस टाइम पर लोग ज्यादा से ज्यादा बाय करते हैं, तो वो एक मौका होगा। अदरवाइज आपको वेट करना है xen की बर्निंग का। अब देखिए, जो ये नया Reflection Token होगा ये ऐसे नहीं होगा कि आप आए और आपने Reflection Token को बाय कर लिया और xen burn होना शुरू हो गया। अब इस कंसेप्ट को हमें समझना है, xen की बर्निंग के लिए जो दूसरा नया पोटेंशियल ऐड किया जा रहा है, हार्ड कैप होने वाली है इस Reflection Token की 100 मिलियन की। इस टोकन का जो डिस्ट्रीब्यूशन टाइम है वो 5 साल रखा जाएगा। ऑलरेडी ये मैंने xen के जो ऑफिशियल फाउंडर हैं जैक लेविन, उन्हीं की वीडियो में से देखकर ट्वीट किया है। जो डिस्ट्रीब्यूशन टाइम है इस पर्टिकुलर न्यू Reflection Token का ये 5 इयर्स तक का है, लेकिन मंथली डिस्ट्रीब्यूशन होगा गेम थ्योरी के बेस पर। जैसे मान लीजिए दो लोगों ने मिंट किया तो उनके हिसाब से उनका 50-50% का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। अब कोई थर्ड पर्सन आ गया तो उसका 33% हो गया। मान लीजिए ऐसी 10 लोग आ गए ठीक है, तो जो 10-10% डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, 100 का मैं एवरेज ले रहा हूं, 20 लोग आ गए तो 5-5%, जिस दिन 100 लोग हो गए तो सबका 1-1% का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, अगर जिस दिन 1000 लोग हो गए तो सबका 0.11% का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। लाइक आपने इस, आपको पता है जब एक प्रोजेक्ट की माइनिंग शुरू होती है और, अ, 10 मिनट में अगर 50 वो डिस्ट्रीब्यूट होने हैं और 10 ही टोटल है तो सबको 5-5 मिल जाते हैं, लेकिन जैसे ही वो लोग 100 हुए तो सबको हर 10 मिनट में आधा आधा टोकन मिलता है। सेम इन दिस, बट इस रिफ्लेक्शन टोकन से xen पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा हमें अब वो समझना है। तो अब आप ये समझिए, रिफ्लेक्शन टोकन भी हेल्प करेगा xen को बर्न करने की, जैसे XENFTs हेल्प कर रही हैं। मैं आपको एक और चीज की गारंटी देता हूं, अगर ये आने वाले एक महीने में यहां पर आपको 100 लिखा दिख गया एक्स यूनिकॉर्न सीरीज का, तो ये प्राइस मैसिव रिटर्न पे जाएगा। बट ऐसा पॉसिबल नहीं हो पा रहा बिकॉज गैस फी काफी ज्यादा लगती है एक एनएफटी को मिंट करने में, और उसका रिकॉर्ड आप xen टर्बो पे देख सकते हैं। दैट्स द रीजन कि xen का प्राइस अभी नहीं बढ़ पा रहा है, लेकिन धीरे-धीरे ये प्रोजेक्ट मार्केट में अब एक अपना अवेयरनेस चला रहा है, धीरे-धीरे लोगों को पता लग रहा है। और आप देखिएगा आने वाले 4 से 5 महीने में पूरा का पूरा जितने भी आज तक आप लोगों ने crypto यूट्यूबर सुने हैं, आप सबके चैनल पर xen की ऑफिशियल वीडियोस देखेंगे, because when YouTubers, when crypto influencers, when crypto enthusiast knows about the Zen, तो वो मैं कहता हूं रोक ही नहीं सकते अपने आप को कंटेंट बनाने से, बिकॉज जिनको इसका पोटेंशियल समझ आ गया वो डेफिनेटली xen में इंटरेस्ट दिखाएगा। ये प्रोजेक्ट ही कुछ ऐसा है। मिंटिंग, देन सप्लाई बर्न करने का अलग से प्रोसेस, और अब तो reflection token into the market. अब ये समझिए 5 साल इसका प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन टाइम है, मंथली डिस्ट्रीब्यूशन होना है गेम थ्योरी बेस पे, जितने लोग आएंगे उसके हिसाब से उनको वो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। अब जब ये डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो इसके लिए आपको अपने xen टोकन को सेक्रीफाइस करना होगा। ऐसा नहीं है जो आप लोगों ने, आ, मतलब एक्सचेंजेस से बाय करके रख लिया उसको सेक्रीफाइस करना है। मान लीजिए एक वॉलेट है, देखिए मैं आपको यहां पर करके दिखाता हूं एग्जैक्टली क्या होगा। मैं यहां पर आपको xen की एक वेबसाइट ओपन कर लेते हैं, xen डॉट नेटवर्क, या जैसे 3-4 इनकी वेबसाइट है जहां पर आप पूरा डेटा निकाल सकते हैं। अभी आप यहां पर क्या देख रहे हैं, xen इन्फो मिंट, जैसे कल मैंने बाइनेंस स्मार्ट चेन पर आपको मिंटिंग करके दिखाई थी, तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूं कि अब तो वो मेरी मिंटिंग जो है उसको एक दिन हो चुका है, सेकेंड डे उसका स्टार्ट हो चुका है, तो वो भी आपको पूरा प्रोसेस समझ आ जाएगा। कल, कल की वीडियो में मैंने बाइनेंस स्मार्ट चेन को यूज करके xen की मिंटिंग की थी। तो अब देखिए मेरा बाइनेंस स्मार्ट चेन का जो वॉलेट है मेटामास्क का वो कनेक्ट हो चुका है। तो मिंट पर चलते हैं। अब यहाँ पर आप मिंट पे देखिए, आ, 451 डेज के लिए मिंट लगाई है मैंने, जिसमें अब 449 डेज रिमेनिंग है। तो जो मैं ये मिंटिंग कर रहा हूं, ओके, अब इसमें इतने जो है एस्टिमेटेड xen मुझे मिलने हैं।
अब यहीं पर ना थोड़े टाइम में एक रिफ्लेक्शन टोकन जो है वो ऐड होने वाला है, जो अभी तक समझ आ रहा है। बाकी जो अपडेट होगा वो मैं आपको जब रिफ्लेक्शन टोकन xen का आएगा वो आपको तब बता दूंगा। जैसे आपने यहाँ देखा है स्टेकिंग फीचर है, यहीं पर XENFT है, मतलब आप डायरेक्टली जाकर मिंट कर सकते हैं। हालांकि जो मिंटिंग है ये इथेरियम मेन नेट पे है। देखिए ये भी आपको पता होना चाहिए, जो अभी प्रेजेंट मिंटिंग हो रही है वो इथेरियम मेन नेट पे है। मतलब जिन लोगों ने पॉलीगॉन से, डोज चेन से या बाइनेंस से xen crypto की मिंटिंग की है उनके लिए अभी ये मिंटिंग प्रोसेस नहीं है। हो सकता है आने वाले टाइम में बाइनेंस पर और पॉलीगॉन पर भी हो जाए, ये तो अपडेट्स से पता लगेंगे। लेकिन जो रिसेंट अपडेट है वो इथेरियम मेन नेट, जो इथेरियम मेन नेटवर्क को यूज करके जिन्होंने मिंटिंग की है उनके लिए XENFT minting का ऑप्शन है। That's why ये मिंटिंग जो है हाईलाइट नहीं हो रही क्योंकि ये बाइनेंस स्मार्ट चेन वॉलेट है। ओके, तो यहीं पर आप देखिए अब ये चार्ट सेक्शन हो गया, यहीं पर ही इसका पोर्टफोलियो सेक्शन हो गया। तो यहीं पर मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में आपको रिफ्लेक्शन टोकन दिखेगा, आपके पास मिंटिंग के प्रोजेक्ट, अ, टोकन होंगे और यहीं पर अगर आप उस रिफ्लेक्शन टोकन में पार्टिसिपेट करना चाहते हो और आप चाहते हो कि वो 100 मिलियन की सप्लाई वाला टोकन आपको भी मिले, तो आपको अपने जो ये वाले xen टोकन होंगे इन्हें सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। अगर इसी को crypto की टर्म में समझाऊं तो इन टोकन को आपको बर्न करना पड़ेगा। और crypto मार्केट में 100 मिलियन हार्ड कैप वाला प्रोजेक्ट डेफिनेटली हर कोई बाय करना चाहता है अगर उसको वो बहुत स्मॉल अमाउंट में मिल रहा है। क्योंकि आप भी जानते हैं, कल वाली वीडियो में मैंने आपको क्लियर भी किया था, मैक्सिमम सप्लाई वाले टोकन के साथ यही प्रॉब्लम आती है, उनका प्राइस बढ़ाना बहुत बड़ी हर्डल होता है। इस हर्डल को हम लोग बेबी डोज coin और शिबा इनु में पिछले एक डेढ़ साल से फेस भी कर रहे हैं, लेकिन आने वाला टाइम जैसे जैसे प्रोजेक्ट अप-, अपने अंदर इंप्रूवमेंट कर रहे हैं वो हमें कहीं ना कहीं पर अच्छे रिटर्न देने के लिए तैयार भी हो रहे हैं। शिबा के एग्जाम्पल में अगर मैं बात करूं तो शिबेरियम, बेबी डोज में अगर मैं बात करूं तो बेबी डोज का बाय बैक जो उन्होंने स्वैप ऑप्शन पर एज अ यूटिलिटी स्टार्ट किया है। So it's Zen is not about meme cryptocurrency, it's a proper ecosystem or potential based token. Start with the minting, then XENFT on Ethereum network, and then they are into finally a reflection token. ये है मेरे इस ट्वीट का मतलब, एक नया टोकन जिसकी सप्लाई 100 मिलियन, उसका टाइम 5 साल, मंथली डिस्ट्रीब्यूशन होगा, और लेकिन उसके लिए हमें अपने xen टोकन को बर्न करना पड़ेगा। तो जैसे जैसे xen टोकन बर्न होना शुरू होंगे, प्राइस पर आपको पता ही है इंपैक्ट आना शुरू होगा। लेकिन पहला जो इंपैक्ट है वो अनाउंसमेंट से आएगा। ध्यान रखिए, आप अगर इस चीज का वेट करें कि जब ये आ जाएगा फिर हमारे को एक ही दिन में प्राइस मिलेगा, ऐसा नहीं होगा। इस अनाउंसमेंट से इंपैक्ट होना है जब इसकी प्रॉपर डेट अनाउंस होगी कि रिफ्लेक्शन टोकन कब ऐड हो रहा है इस xen नेटवर्क में। एक तो वो मौका होगा। उसके बाद कितने लोग अपने xen टोकन को बर्न करके जो रिफ्लेक्शन टोकन है उसको मिंट करेंगे, वो उस पर डिपेंड करता है। जैसे अब XENFTs पे और नया जो रिफ्लेक्शन टोकन है इसके ऊपर प्राइस बहुत ज्यादा डिपेंड करता है। अगर NFTs जल्द से जल्द मिंट हो, यहां पर आपको 8000 दिखना लग जाए, लिमिटेड आपको लगभग 8000 से ज़्यादा दिखने लग जाए, कलेक्टर आपको 25000 से ज़्यादा दिखने लग जाए, तो डेफिनेटली उतना ही सप्लाई पर इंपैक्ट आ जाएगा और वो आप यहां देख पाएंगे xen टर्बो में, जो अभी सिर्फ 7% है बर्निंग। अगर ये 7% जो है वो 70% तक पहुंच गई या मैं बोलूं 20% तक पहुंच गई, तो डेफिनेटली इसी का इंपैक्ट हमें प्राइस में देखने को मिलने वाला है। तो हमारे पास अभी तीन ऑप्शन है। We are wait for the XENFTs, जो थोड़ा सा लंबा टाइम निकल सकता है, साल डेढ़ साल भी लग सकता है। दूसरा wait for the announcement new reflection token, और थर्ड इंपैक्ट है कि आप अपने इन xen टोकन को पर्सनली बर्न करें और जो xen का नया रिफ्लेक्शन टोकन होगा उसको मिंट करें। तो xen अगर बर्न हुआ, सप्लाई रिड्यूस हुई, तो जो आपने बाय करके रखा होगा डेफिनेटली उससे आप लोग रिटर्न कमा भी सकते हैं। अभी तक के रियल जो अपडेट मुझे समझ आए हैं वो ये है। बाकी आपके पास कोई अपडेट हो please share with me on comments. This is the overall latest update on Zen crypto. Thank you so much for watching this video, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to trade in crypto, please do your own research first. Thank you so much, and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.